नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel all exam guide guru पर। दोस्तों मैं अजीत पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं। आज की इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं 1000 क्वेश्चंस का पार्ट 4। इससे पहले मैं जो तीन पार्ट्स आपके लिए पढ़ा चुका हूं, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो आप हमारे होम पेज पर क्लिक करके देख सकते हैं या कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमसे भी वो लिंक मांग सकते हैं, हम आपके कमेंट पर लिंक को शेयर कर देंगे। दोस्तों आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है, आप अपने दोस्तों को भी शेयर कर सकते हैं। और चैंपियंस, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, इससे हमारा और हमारी टीम का मोटिवेशन होता है। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा स्क्रीन पर, हॉकी के जादूगर के नाम से कौन जाना जाता है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? मेजर ध्यानचंद हॉकी के जादूगर के नाम से जाने जाते हैं। 16 यार्ड हिट पद किस खेल से संबंधित है? तो 16 यार्ड हिट पद हॉकी से संबंधित शब्दावली है। कम आउट एंड प्ले किसका नारा था? तो राष्ट्रमंडल खेल 2010 का ये थीम लाइन था, come out and play. Next question देखते हैं, अंजलि भागवत किस खेल से संबंधित हैं? तो राइफल शूटिंग से संबंधित हैं अंजलि भार्गव, अंजलि भागवत। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय कहां स्थित है? तो स्विट्जरलैंड के लोसाने में अंतर्राष्ट्रीय ओलंपिक समिति का मुख्यालय स्थित है। अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी कौन सा देश करता है? तो अजलान शाह हॉकी टूर्नामेंट की मेजबानी मलेशिया देश करता है। आप्स स्टेडियम घुड़दौड़ हेतु जो प्रसिद्ध है कहां पर है? तो आप्स स्टेडियम जो कि घुड़दौड़ हेतु प्रसिद्ध है इंग्लैंड में स्थित है। अमेरिका का कप किस खेल से संबंधित है? अमेरिका कप किस खेल से संबंधित है? तो बास्केटबॉल से संबंधित है अमेरिका कप। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अलका तोमर किस खेल से संबंधित हैं? तो अलका तोमर जो हैं कुश्ती के आधार पर प्रसिद्धि प्राप्त खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक किसे कहा जाता है? तो पियरे डी कुबर्तिन को आधुनिक ओलंपिक खेलों का जनक कहा जाता है। आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ किस वर्ष हुआ था? तो उन्नीस सौ, माफ करिएगा, अठारह सौ छियानवे में, 1896 में आधुनिक ओलंपिक खेलों का प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आधुनिक ओलंपिक खेलों को किसने प्रारंभ किया था? तो पियरे डी कुबर्तिन ने आधुनिक ओलंपिक खेलों को प्रारंभ किया था। आयरन शब्द किस खेल से संबंधित शब्दावली है? तो आयरन शब्द जो है गोल्फ से संबंधित है। आसफा पावेल किस खेल स्पर्धा से संबंधित हैं? तो आसफा पावेल एथलेटिक्स हैं, 100 मीटर की दौड़ की प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं।
इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन IVA कब अस्तित्व में आया? तो 1 अप्रैल 1947 को इंटरनेशनल वॉलीबॉल एसोसिएशन अस्तित्व में आया। इंदिरा गांधी कप किस खेल से संबंधित है? तो इंदिरा गांधी कप जो है मुक्केबाजी से संबंधित है। इन ऑफ शब्द किस खेल से संबंधित है? तो इन ऑफ शब्द बिलियर्ड से संबंधित है। ये शब्दावलियां अच्छे से याद कर लीजिएगा। इनमें से कम से कम 5 से 7 नंबर के क्वेश्चंस आपके इंपॉर्टेंट हैं, आएंगे ही आएंगे जरूर। 100 में से 7 नंबर के क्वेश्चंस तो 100% ही आएंगे। बहुत बड़ी बात होती है, 7 नंबर से कितने लोगों का तो खेल हो जाता है। इवेटा बेनसोवा किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो इवेटा बेनसोवा चेक गणराज्य के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। ईरानी ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो ईरानी ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित ट्रॉफी है। उधम सिंह किस खेल से संबंधित थे? तो उधम सिंह जी हॉकी से संबंधित खिलाड़ी हैं। ए शॉट एट हिस्ट्री के लेखक कौन हैं? अ शॉट एट हिस्ट्री पुस्तक के लेखक अभिनव बिंद्रा हैं। एशियाई खेल का नामकरण किसने किया था? तो जवाहरलाल नेहरू ने एशियाई खेल का नामकरण किया था। एस किस खेल से संबंधित शब्द है? तो एस लॉन टेनिस से संबंधित शब्द है। ओलंपिक में भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश कब हुआ था? तो 1920 में ओलंपिक में भारतीय हॉकी का प्रथम प्रवेश हुआ था। ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य के रचयिता कौन है? तो फादर डिडोन ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य के रचयिता हैं। ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय कौन हैं? तो राज्यवर्धन सिंह राठौर ओलंपिक के व्यक्तिगत स्पर्धा में रजत पदक जीतने वाले प्रथम भारतीय हैं। ओलंपिक खेल किसने वर्षों के अंतराल में, कितने वर्षों के अंतराल में आयोजित होते हैं? तो ओलंपिक खेल 4 वर्ष के अंतराल में आयोजित होते हैं। ओलंपिक खेल में भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक अंतिम बार कब जीता? तो 1980 में ओलंपिक खेलों में भारत ने हॉकी का स्वर्ण पदक अंतिम बार जीता 1980 में। ओलंपिक खेलों का प्रारंभ कब हुआ था? तो 776 ईसा पूर्व ओलंपिक खेलों का प्रारंभ हुआ था। ओलंपिक खेलों में स्विमिंग पूल की कुल कितनी लेन होती हैं? तो एक स्विमिंग पूल में ओलंपिक में 8 लेन होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओलंपिक मशाल किस पदार्थ से प्रज्वलित की जाती है? तो ओलंपिक की जो मशाल होती है उसको सूर्य की किरणों के द्वारा प्रज्वलित किया जाता है। ओलंपिक म्यूजियम कहां पर स्थित है? तो लोसाने, स्विट्जरलैंड के लोसाने में ओलंपिक म्यूजियम स्थित है। ओलंपिक शब्द ओलंपस से बना है। ओलंपस क्या है? तो ओलंपस यूनान का एक प्रमुख पर्वत है।
ओवल स्टेडियम लंदन में जो है किस खेल के लिए प्रसिद्ध है? तो ओवल स्टेडियम जो कि लंदन में है क्रिकेट के लिए प्रसिद्ध स्टेडियम है। कबड्डी किस देश का राष्ट्रीय खेल है? तो कबड्डी बांग्लादेश का राष्ट्रीय खेल है। कारा ब्लैक किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो कारा बैक ब्लैक जिम्बाब्वे के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। किंग्स कप किस दौड़ में दिया जाता है? तो वायुयान रेस में किंग्स कप प्रदान किया जाता है। किस ओलंपिक खेल में ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य को सर्वप्रथम अपनाया गया था? तो 1920 के एंटवर्प ओलंपिक में ओलंपिक के आदर्श उद्देश्य वाक्य को सर्वप्रथम अपनाया गया था। किस खेल को प्रारंभ करने के तरीके को गैम्बिट कहा जाता है? तो शतरंज खेल के प्रारंभ करने के तरीके को गैम्बिट कहा जाता है। किस देश ने सर्वाधिक बार एशियाई खेल स्पर्धा में प्रथम स्थान प्राप्त किया है? तो एशियाई खेल स्पर्धा में प्रथम स्थान चीन ने सर्वाधिक बार प्राप्त किया है। किस पत्रिका को क्रिकेट का बाइबल कहा जाता है? तो विजडन पत्रिका को क्रिकेट का बाइबल कहा जाता है। किसके जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है? तो मेजर ध्यानचंद के जन्म दिवस को राष्ट्रीय खेल दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस विश्व, किसी भी विश्व चैंपियनशिप में पदक जीतने वाले पहले भारतीय एथलीट कौन हैं? तो अंजू बॉबी जॉर्ज किसी भी विश्व चैंपियनशिप में पदक जीतने वाली पहली भारतीय एथलीट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसे पोल वोल्ट का बादशाह कहा जाता है? तो सर्गेई बुबका को पोल वोल्ट का बादशाह कहा जाता है। कैटरीना श्री बोर्टनिक किस देश के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं? तो कैटरीना श्री बोर्टनिक स्लोवाकिया के प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं। खिलाड़ियों के नाम अच्छे से याद कर लीजिएगा, नहीं तो आते हुए क्वेश्चंस गलत हो जाते हैं। कैरम के लिए पहली बार अर्जुन पुरस्कार किसे प्रदान किया गया? तो एंथनी मारिया इरुपायम को कैरम के लिए पहली बार अर्जुन पुरस्कार प्रदान किया गया। कोलिन काउड्रे किस देश के प्रसिद्ध क्रिकेटर खिलाड़ी हैं? तो कोलिन काउड्रे इंग्लैंड के प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं। कौन सा पुरस्कार क्रिकेट का ऑस्कर कहलाता है? तो आईसीसी पुरस्कार जो है क्रिकेट का ऑस्कर कहलाता है। कौन सा हॉकी खिलाड़ी ददा के नाम से भी जाना जाता था? तो ध्यानचंद जी हॉकी खिलाड़ी जो थे उनको ददा के नाम से भी जाना जाता था। क्यू शब्द किस खेल से संबंधित है? तो बिलियर्ड्स से संबंधित है क्यू शब्द। क्रिकेट का मक्का किस खेल के मैदान को कहा जाता है? तो लॉर्ड्स लंदन में जो है उस मैदान को क्रिकेट का मक्का कहा जाता है। क्रिकेट खेल का जन्मदाता किस देश को कहा जाता है? तो इंग्लैंड को क्रिकेट खेल का जन्मदाता कहा जाता है।
क्रिकेट खेल का प्रसिद्ध आयोजक स्थल शारजाह किस देश में है? तो क्रिकेट खेल का प्रसिद्ध आयोजक स्थल शारजाह संयुक्त अरब अमीरात में है। क्रिकेट पिच की लंबाई कितनी होती है? तो बीस दशमलव एक दो मीटर मीटर में क्रिकेट पिच की लंबाई होती है। क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा स्टेडियम कहां पर स्थित है? तो कोलंबो श्रीलंका में क्रिकेट से संबंधित प्रेमदासा स्टेडियम स्थित है। क्रिस्टियानो रोनाल्डो किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? तो अर्जेंटीना के प्रसिद्ध फुटबॉल खिलाड़ी हैं क्रिस्टियानो रोनाल्डो। गुगा के नाम से किस भारतीय खिलाड़ी को जाना जाता है? तो गीत सेठी को गुगा के नाम से जाना जाता है। गोल किस खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो मेजर ध्यानचंद की आत्मकथा है गोल। गोल्डन गर्ल किस भारतीय खिलाड़ी की आत्मकथा है? तो पीटी उषा की आत्मकथा है गोल्डन गर्ल। गोल्फ का मैदान क्या कहलाता है? तो गोल्फ के मैदान को कोर्स कहा जाता है। गोल्फ छेद का व्यास कितना होता है? तो गोल्फ में छेद का जो व्यास है जिसमें जाकर गेंद गिरती है पाँच चार दशमलव पाँच शून्य इंच का होता है। ग्राउंड स्ट्रोक किस खेल से संबंधित है? तो ग्राउंड स्ट्रोक टेबल टेनिस से संबंध शब्दावली है। ग्रेट डिलेयर के उपनाम से कौन क्रिकेट एम्पायर चर्चित है? तो ग्रेट डिलेयर के उपनाम से डिकी बर्ड नाम के अंपायर प्रचलित हैं। चक्कर शब्द किस खेल से संबंधित है? तो चक्कर शब्द पोलो खेल से संबंधित है। चमत्कारी सचिन पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो लोकेश थानी चमत्कारी पुस्तक सचिन के लेखक हैं। चाइना कप किस खेल से संबंधित है? तो जिम्नास्टिक शब्द से संबंधित है चाइना, जिम्नास्टिक खेल से संबंधित है चाइना कप। चिरंजीवी मिल्खा सिंह किस खेल से संबंधित खिलाड़ी हैं? तो चिरंजीवी मिल्खा सिंह गोल्फ से संबंधित खिलाड़ी हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, चीन का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो टेबल टेनिस चीन का राष्ट्रीय खेल है। चेकमेट किस खेल से संबंधित शब्द है? तो चेकमेट शतरंज खेल से संबंधित शब्द है। चेज, फ्रीजो एवं पोन शब्द किस खेल से संबंधित हैं? तो ये सभी खो खो से संबंधित शब्दावलियां हैं। जस्टिस हेनिन हार्डिन किस देश से संबंधित हैं? तो ये बेल्जियम के खिलाड़ी हैं Justine Henin Hardenne. Next question, gymnastic में किस आधार पर अंक दिए जाते हैं? तो परेशानी, जिस हिसाब से आप जिम्नास्टिक के करतब दिखाते हैं, नवीनता, आपने क्या नए करतब दिखाए, शालीनता, आपने उसके लिए किस तरीके से शुरू किया और कितने आराम से उसको खत्म किया, और आश्वस्त गति, मतलब एक मोशन ऐसा जिसमें आपकी गति साफ-साफ दिखाई दे, के जॉन मैक्रो, इसके आधार पर जिम्नास्टिक में अंक दिए जाते हैं। जोशना चिनप्पा किस खेल से जुड़ी हुई हैं? तो जोशना चिनप्पा स्क्वैश खेल से जुड़ी हुई हैं। टाइगर वुड्स किस देश के गोल्फ खिलाड़ी हैं? तो टाइगर वुड्स यूएसए के गोल्फ खिलाड़ी हैं।
Who hell with hockey, to hell with hockey माफ करिएगा, नामक पुस्तक की रचना किस हॉकी खिलाड़ी ने की है? तो असलम शेर खान ने टू हेल विद हॉकी नामक पुस्तक की रचना की है। टेनिस के किन स्पर्धाओं को ग्रैंड स्लैम स्पर्धा कहा जाता है? तो ऑस्ट्रेलियाई ओपन, फ्रेंच ओपन और विंबलडन को ग्रैंड स्लैम स्पर्धा कहा जाता है। टेनिस को एशियाई खेलों में किस वर्ष शामिल किया गया था? तो उन्नीस सौ अंठावन का जो टोक्यो का ओलंपिक था उसमें एशियाई खेलों में टेनिस को शामिल किया गया था। टेनिस में लव का मतलब क्या होता है? तो टेनिस में लव का मतलब होता है स्कोर जीरो है। टेबल टेनिस सर्वप्रथम कहाँ खेला गया? तो लंदन में 1880 में टेबल टेनिस सबसे पहले खेला गया। टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज कौन हैं? तो अनिल कुंबले टेस्ट क्रिकेट में 600 विकेट लेने वाले विश्व के तीसरे गेंदबाज हैं। डिग पास किस खेल से संबंधित शब्द है? तो डिग पास वॉलीबॉल से संबंधित शब्द है। डियागो मैराडोना किस खेल से जुड़े हुए हैं? तो डियागो मैराडोना फुटबॉल से जुड़े खिलाड़ी हैं। डीबी देवधर किस खेल से संबंधित हैं? तो डीबी देवधर क्रिकेट खेल से संबंधित हैं। डोनाल्ड ब्रैडमैन किस खेल के महान खिलाड़ी थे? तो डोनाल्ड ब्रैडमैन क्रिकेट के महान खिलाड़ी थे। ड्यूट शब्द किस खेल से संबंधित है? तो लॉन टेनिस से संबंधित है ड्यूट शब्द तथा अमेरिकी ओपन से भी संबंधित है ड्यूट शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थॉमस कप किस खेल से संबंधित है? तो थॉमस कप बैडमिंटन से संबंधित खेल है। दूसरे अफ्रो एशियाई खेल का आयोजन कहाँ किया गया? तो अल्जीरिया में दूसरे अफ्रीका एशियाई खेल का आयोजन किया गया। नॉकआउट किस खेल से संबंधित है? तो नॉकआउट मुक्केबाजी से संबंधित शब्दावली है। नायडू ट्रॉफी का संबंध किस खेल से है? तो नायडू ट्रॉफी शतरंज में दी जाती है। नेट बॉल के एक पक्ष में कितने खिलाड़ी होते हैं? तो नेट बॉल के एक पक्ष में सात खिलाड़ी होते हैं। नेट वेस्ट ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? तो नेट वेस्ट ट्रॉफी क्रिकेट खेल से संबंधित है। नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान कहाँ है? तो नेताजी सुभाष राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला में है। पहली महिला बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट ने कौन सा खिताब जीता? तो इन्होंने फ्रेंच ओपन बैडमिंटन का खिताब जीता था पहली बैडमिंटन खिलाड़ी अपर्णा पोपट ने। परगट सिंह किस खेल के प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी हैं? तो परगट सिंह हॉकी के प्रसिद्ध भारतीय खिलाड़ी हैं। परिमार्जन नेगी ने किस खेल में विशिष्टता दिखाई है? तो परिमार्जन नेगी ने शतरंज खेल में विशिष्टता दिखाई है। पहली बार बास्केटबॉल किस वर्ष और कहाँ खेला गया? तो अठारह सौ इक्यानवे में यूएसए में पहली बार बास्केटबॉल खेले गए। ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक पदक जीतने का रिकॉर्ड किसके नाम है? तो माइकल फेल्प्स तैराकी में, जो कि अमेरिकी तैराक हैं, ओलंपिक खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने का रिकॉर्ड इनके पास है। उसैन बोल्ट जो कि जमैका, जमैका से हैं, किस खेल से संबंधित हैं? तो ये एथलेटिक्स खेल से संबंधित है और स्पेशलिटी इनकी रनिंग में है, दौड़ में है।
लियोनेल मेसी किस देश के फुटबॉल खिलाड़ी हैं? तो लियोनेल मेसी अर्जेंटीना के फुटबॉल खिलाड़ी हैं। सचिन तेंदुलकर का वनडे क्रिकेट में कितने रनों का शतक व अर्धशतक का विश्व रिकॉर्ड है? तो 18,426 रनों का उनचास शतक और छियानवे अर्धशतकों का रिकॉर्ड है सचिन तेंदुलकर का। तो दोस्तों ये थे 1000 क्वेश्चंस का पार्ट फोर। हमने आपके लिए पर डे अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड पार्ट्स प्रोवाइड किए हैं। आगे भी हम इसके कंटिन्यू पार्ट्स प्रोवाइड करेंगे। पार्ट्स का मतलब होता है 1000 क्वेश्चंस को लिमिटेड हिस्सों में आपके लिए दे देंगे, क्योंकि 1000 क्वेश्चंस एक साथ पढ़ना थोड़ा सा कंफ्यूजन वाला काम हो जाएगा। तो हम पर डे आपको 100 क्वेश्चंस दे रहे हैं, 10 दिन में हम आपके कंप्लीट कर देंगे। अगर आप हमारे नए व्यूअर हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, रेड कलर का सब्सक्रिप्शन का बटन क्लिक करें, चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर क्लिक कर लें और ऑल वाला नोटिफिकेशन ऑन कर लें। हमारे चैनल पर पर डे 10 बजे वन लाइनर की क्लास अपलोड होती है, शाम को 7 बजे साइंस की क्लास अपलोड होती है और सुबह 6 बजे से मैं खुद लाइव पढ़ाता हूं general awareness. अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करके पर डे इन तीनों वीडियोस को ज़रूर देखें। आपके लिए हर वीडियो में अलग-अलग टॉपिक से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस प्रोवाइड कराए जाते हैं। आने वाले समय में जो भी वीडियोस अपलोड होते हैं उनको ज़रूर टाइम टू टाइम देखें। चैंपियंस, अगर आपने वीडियो लाइक नहीं किया है तो प्लीज़ वीडियो लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और लिंक को अपने ग्रुप में, अपने स्टेटस पर या टेलीग्राम ग्रुप, जो भी आपका स्टडी ग्रुप है, ज़रूर शेयर करें। किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए आप हमारे होम पेज पर क्लिक कर सकते हैं या कमेंट करके हमसे ही पूछ सकते हैं जो भी आप जानकारी पूछना चाहते हैं। वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट पार्ट में, तब तक स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, जहां रहिए जबरदस्त रहिए। आप सभी का दिन शुभ हो।